हालो फ्रेंड्स वेलिकम टू आर्यम इंग्लिस लासेज फ्रेंड्स आईए आज हम इंग्लिस स्पीकिंग के कोर्स के दसमें एपिसोड में आपको पढ़ाएंगे कुछ बहुत महत्पूर इस्ट्रक्चर जिसका प्रियोग करके आप फटक फटेंग्रेजी बोल सकेंगे क्योंकि दोस्तों ऐसे इस्ट्रक्चर अगर आपको नहीं पता रहेंगे तो आप जानते हुए भी नहीं बोल पाएंगे तो चलिए देख लेते हैं बहुत महत्पूर इस्ट्रक्चर बताना जारा है जिसका प्रियोग स्पीकिंग में बहुत ज्यादा प्रियोग के जाता है तो देखते हैं जोस्तों आज का इस्ट्रक्चर है गौन आर्द डेज यूज भी पढ़ेंगे फ्लस इस्ट्रक्चर प पढ़ाते हैं जान अर्द डेज वें इसका प्रियोग करें वे दिन चले गए जब बहुत सारे हम वाक किये बोलते हैं वे दिन चले गए जब मुलायम सिंग्ग यादव उत्तरप्रदेश के मुख्य मंत्री हुए करते थे वे दिन चले गए जब जब भारत और पाकिस्तान एक हुआ करता थां वे दिन चले गया जब मेरीफिताजी खेत में काम करो करती थे वे दिन चले गया जब में एक रूपे के लिए रोय करता था इस तरह से बहुत सारे वाग चैसे अइसे चले तो उसके लिए structure मैं बता रहा हूं आपको जो कि दोस्तों आपको बुक्स में भी नहीं मिलते हैं ना कोई यूटूबर बताता है तो अक्सर आपको नहीं मिल पाते हैं तो इसलिए मैं आपको दिक्कत नहों बोलने में तो चलिए देख लेते हैं इसका structure क्या होगा gone are the days पहले सबसे पहले आप क्या लिख देजिए gone are the days लिखिए वे दिन चले गए इसकी अंग्रेजी और उसके बाद जब आता है ऐसे वाकिमें जरूर तो फ्यन लिख दिजिए उसके बाद subject लिख दिए फिर use to का प्रोग जरू तो मैंने सोचा पहले इसको भी आपको बता ही दें तब आगे और इस ट्रक्चर पर चलें और कुछ महत्तुपूर सब्द भी हम बताएंगे डेली यूजी जो हम करते हैं लेकिन दोस्तों पहले इसके बाद हम बताएंगे फिर कैसे अपना introduction दिया जाता है इंग्लिस में य सब्पोर्स आपका complete करेंगे तो चली देख लेते हैं और देज वेन सब्जेक्ट यूस्टू बर्फस्ट फार्म आपजेक्ट तो वह दिन चले गए जब आल आउट कमाल का असर दिखाया करते हैं तो इस तरह से आप कहते हैं अपने लाइफ में वे दिन चले गए जब आल अग्रेजी बनाएं कैसे हम देखिए वे दिन चले गए इसके अंग्रेजी आप बना लीजिए गान अर्द देज वेन जबके बना दिए आल आउट सब्जेक्ट आपका सब्जेक्ट लिए उसके बाद यूस्टू लिग दिए वर्क माने काम करना वंडर यूस्टू वर्क दिखाये कर था कमाल का असर दिखाना की एंग्रेजी होता हुए वर्क वंडर आप इसको नोट कर लिजिए वहती इंपर्डिंट वर्क वर्ड है तो गान अर्द डेज विन आल आउट यूस्टू वर्क वंडर अगला संटेस हम देखते हैं वे दिन चले गए जब मैं की त काई तो यह दिन चले गए जब मैं तुम्हारी बंदर घुर्कियों से डियर जाय करता है तो तो आई यूज टू इसकेर इसकेर माने डार ना तो आई यूज तूटू इसकेर माने डार जाय करता था यह कोई काम बार-बार हो था यूस्ट उब्रोग करते हुं इसको की तुए नि're पेपर बूलट्स समाइने कि यह तुम्हारे पेपर बूलट्स माने होता बंदर गुरकी यह बंदर गुर्की यह बंदर गुरकी जैसे बंदर गुर्क यह इसी तरह से तो आप तो दोस्तों आपको बहुत पसंद आया होगा वीडियो को लाइक कर दिये दोस्तों के साथ क्योंकि हम अच्छा लगेगा तो दोस्तों आई देखते हैं कुछ एकसर साइज भी देख लेते हैं अब हम इतना वाकि बताएं अब इकसर साइज आप पहले इस वीडियो को पास करके कर लेजिए उसके बाद मैं बोल रहा हूं तो आंसर मिला लेजिए फिर उसके बाद ऐसे ही कई बहुत सारे वाकि 10-20-50 वाक क्या बना डाली है फिर आप जिंदगी में कभी इसको नहीं भू बोल ले जाएंगे नहीं तो आपको दिक्कत करना पड़ेगा वे दिन चले गए जब मैं एक रूपए के लिए रोय करता था तो गा तो गाना अर्द देज वेन आई यूज टू भी फारे रूपी वे यूज टू भी फारे रूपी वे दिन चले गए जब सचिन क्रिकेट गाना अर्द देज when शचिन यूज टू प्ले क्रिकेट गे लिए जब मैर फादर मेरी पिताजी भी खेत में काम चेंगे फिल्ह व्त देज जब मायवती उत्रफदेश का चुनाओ जीता करती थी मायवती यूज तू विन दा इलेक्शन ऑफ उत्रफदेश वे दिन चले गए जब मोधी चाय बेचा करते तो गौन अब इस तरह से और भी वाक्य बनाईए कि जैसे वे दिन चले गए जब भारत और पाकिस्तान एक हु इस तरह से आप बहुत सारे संटेस मनाईए प्रैक्टेस करिए विश्वास मानिए हंडेट परसंट गारंटी आप एंग्ली से बोलना सुरू कर देंगे और बहुत भी धड़ाक से बूलेंगे लोग प्यार किया करते हैं नजाने क्यों लोग आउवारागर्दी करते हैं ना जाने क्यों सराभ पीते हैं या नाजाने क्यों लोग इधर उधर घूमते रहते हैं ना जाने क्यों कस्मीर के लोग पत्थर बाजी करते हैं पत्थर फेकते हैं ना जाने क्यों आतंकवादी लोग स्टैनिकों पर प्रहार कर देते हैं ऐसे बहुत सारे लोग या पता नहीं अब इसके साथ क्यों वाता है तो हुआ या लगा देंगे अब लगा देंगे सकता है तो आप दूसरा भी लगा सकते कोई जरूरी नहीं क्यों ही लगा है आप आई वंडर तक जरूर लगाएगा उसके बाद आप प्लस वाई कर लेजिए इसको अगर बाइचांस कैसे आ गया तो आप हाउ लगा दीजिएगा क्लियर आई वंडर रक्कियों आप याद कि ना जाने या पता नहीं के लिए उसके बाद वाई अक्सर आता है लेकिन कैसे भी आ सकता है कुछ दूसरा भी वर्ड आ सकता है तो इसलिए कि कभी-कभी वाई की अलावा हाउ भी आ सकता है क्लियर हाउ के यलावां कुछ भी दूसरा भी श्ट्रक्चर आ सकता है तो आप इस न ध्यान देंगे ज्यादा तो आइवंडर वाई ही आता तो आइवंडर प्लस कुश्चिन वर्ट पिलस सब्जेक्ट क्लियर है फिर कुश्चिन वर्ट आए श्रक्र का वाई एक उसके ब तो देखिए वाके देख लेगा नजाने क्यों लोग प्यार करते हैं तो I wonder दोभाई क्यों पीपल फाल इन लफ लोग प्यार करते हैं तो इसली वंडर लगा देते हैं न जान न क्यों महन चूरी क्यों को न चर्थ है मि अग्ला संटस्ट है कि न जाने क्यों लोग स्राब पीते हैं एक रफोता है ना तो नजाने क्यों रहा sthp को करेे कैसे हो सब देखिए क्यों को इसी त्होड़ासा आस्या रहता था इसको मुझे आस्या है कि क्यों लोग सरा पी ते इसको ऐसे भी आपका सकते हैं इसलिए आई वंडर वहाई का रोग होता है तो ना जाने तुम्हारे कैसे-क स्थ के दोस्त क्यों आपको ध्यांद क्योंों इसलिए it तुम्हारे कैसे कैसे दोस्त है एक से ज़्यादा दोस्त है इसलिए आल यूर फ्रेंड सार करें यह सब्सक्राइब मुझे आशिर है कि तुम्हारे सभी दोस्त कैसे हैं सब्सक्राइब यह तुम्हारे कैसे कैसे दोस्त ना जाने तुम्हारे कैसे कैसे दोस्त है इसके अंग् बनानना कैसे देखिए नहीं इस सब्सक्राइब नियुक्या है राच इस सब contemporary हिट्गे मब श्क्राइब में सब्सक्राइब । एस hair और श्क्राइब होता है जिए जिया नहीं घ्सक्राइब हम देख लिए आप कुछ exercise practice दिए प्रैक्टिस कर लेजिए आप पहले इसको बीडियो पाज़के की सोच लेजिए फिर इसके बाद मैं एंग्रेजी बोल रहा हूं मिला लेजिए फिर इसके बाद एंडी डी यार रहेगा डवलो नहीं रहेगा तो डवलो एंडी यार इबाउट मने बिना उद्देश के इधर उधर घूमना आइवंडर वाइपीपूल वांडर इबाउट इसका इंग्री जोग है नजाने क्यों वह गोल गप्पी बहुत खाती है आइवंडर वाई सी टेक खाने के जी टेक इट शलर टेक रहता है यह सब्धम बताये थे पिछले वीडियो में शूड़क कर खाना गोल गप्पे को खा लेते इसलिए लिए बेटर होगा आइवंडर वाइसी स्लर्प सब्सक्राइब गोल गप्पे कर जी होता है वाटर वाल्स वाटर बाल्स माने ग वाटर लए टेरोरिस्ट्स टो तेरोरिक्ष ताइब इन बीजेपी इस तरह से और विश्वासमानी आपको 100% बोलने में फटाफट बोलेंगे आप किस दिन तक मेरे साथ बने रहने पर तो थैंक्स फार वाचिंग कीप लइनिंग कीप सपोर्टिंग वीडियो को सेयर करिए ज्यादा ज्यादा लाइक करिए सब्सक्राइब करिए फिर सब्सक्राइब कर द झाल